Good evening NEET aspirants. NTA ने 15 मई 2020 को एक PUBLIC NOTICE रिलीज़ किया है। तो इस PUBLIC NOTICE के थ्रू इन्होंने कुछ एग्ज़ाम्स के APPLICATION FORM की डेट एक्सटेंड की है। तो नीट एस्पिरेंट्स के लिए जो सबसे मेन एग्ज़ाम है इसमें वो है ICAR का exam, Indian Council of AgriculturalResearch का एग्ज़ाम। इसके थ्रू एडमिशन होता है बीएससी एग्रीकल्चर में। तो नीट के स्टूडेंट इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। तो पहले इसकी जो डेट्स थी वो थी 1 मार्च 2020 से 15 मई 2020 तक। तो अब जो इसकी डेट NTA ने एक्सटेंड की है वो है 31 मई तक। तो अगर अभी तक नीट एस्पिरेंट्स ने ये फॉर्म नहीं भरा है तो वो इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि जो मिनिमम एज लिमिट है वो है 16 ईयर्स और ट्वेल्थ में आपके 50% मार्क्स होने चाहिए अगर आप जनरल से बिलोंग करते हैं तो। और अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं एस सी एस टी से तो ये मार्क्स आपके ये हैं 40%। इसकी एप्लीकेशन फ़ी है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए सेवन फिफ्टी रुपीज़ और एस सी एस टी और PWD and transgender candidates के लिए थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज़। इसका एग्ज़ाम, इसका एग्ज़ाम पैटर्न थोड़ा नीट से अलग होता है। इसमें 150 क्वेश्चंस होते हैं, 50 physics, 50 chemistry and 50 biology से। और जो एग्ज़ाम ड्यूरेशन होता है वो इसका होता है 150 मिनट्स का। माइनस वन की इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है नीट की तरह। तो इसका सिलेबस होता है वो NEETEXAM की तरह है। तो अगर आपने अभी तक इसका फॉर्म नहीं भरा है और अगर आपको बैचलर ऑफ साइंस में एडमिशन लेना है एग्रीकल्चर स्ट्रीम में तो आप इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। नीट के बाद ये भी काफ़ी अच्छी स्ट्रीम है स्टूडेंट्स के लिए। Thank you.